Hello and welcome to the channel. So ये ए फोर साइज़ पेपर है, आपको दोनों साइड जो है वन वन सेंटीमीटर छोड़ना है, टॉप एंड बॉटम में हाफ हाफ सेंटीमीटर छोड़ना है। एंड जो uh, मैंने पूरे पेपर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। जो पहला हाफ है वो फाइव इंचेस का है, आप देख सकते हैं पहला हाफ फाइव इंचेस का है। और uh, ये जो ऑलमोस्ट बॉक्स जैसा बना है जिसके अंदर हेड फिट आएगा वो ऑलमोस्ट आठ इंच विड्थ में बॉक्स है और फाइव इंचेस लेंथ में है। और उसको मैंने सेंटर से डिवाइड किया है तो हर एक साइड जो फेस का है वो फोर इंच का आएगा। तो हम ड्रॉ करना शुरू करेंगे। आपको इसी बॉक्स के अंदर पूरा सर फिट करना है। ध्यान रखिए हाइट फाइव इंचेस रहेगी और जो आपका विड्थ है, हाँ, सेंटर के दोनों साइड जो विड्थ है वो फोर फोर इंचेस का हमको लेना है। सो ये ड्राइंग बहुत सिंपल है एंड uh, एक बार आप मेजरमेंट से ड्रॉ करोगे तो इतना मुश्किल नहीं आएगा आपको। uh, कई लोगों को प्रॉब्लम फेस होती है फेस ड्रॉ करने के लिए क्योंकि uh, बहुत मुश्किल है बिना किसी गाइडलाइंस के फेस ड्रॉ करना। But don't worry, if you follow this guidelines it will be very easy for you to draw the face. And you can see the head scarf is going in the second half of the drawing. So जो हेड स्कार्फ है वो second half of the drawing तक आ रहा है, uh, जो मेजरमेंट है वो सेकेंड हाफ तक आ रहे हैं यहाँ पर। अब इसने अपना हाथ जो है अपने चीक्स पे रखा हुआ है। सो, जिस तरह से फिंगर्स फोल्ड हो रहे हैं मैं धीरे धीरे ड्रॉ कर रही हूँ ताकि आप देख सकें। मैंने यहाँ पर स्पीड बहुत कम बढ़ाई है जिससे हर कोई फॉलो कर सके ड्राइंग को। So you have to draw the hand and remember the hand will come in the majority part will come in the second half of the face, क्योंकि इसका रिस्ट पूरा, पूरा जो है uh, और इसका जो पाम है is resting on the face. तो ऑलमोस्ट ये सेकेंड हाफ में पूरा आ रहा है। एक फिंगर या एक फिंगर जो है वो फर्स्ट हाफ में जाएगा, पर बाकी सब जो होंगे सेकेंड हाफ में होंगे। ये छोटी छोटी चीज़ आप ध्यान रखोगे तो आप क्लियरली आराम से ये ड्राइंग बना सकते हो। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम फेस ड्रॉ करना ही होता है, उसके बाद तो कुछ इतनी बड़ी मुश्किल नहीं होती है किसी को भी ड्रॉ करने में। एक बार आपने फेस ड्रॉ कर लिया देन हैंड्स वगैरह ड्रॉ करना इतना मुश्किल काम नहीं होता है। एक रिंग इसने पहन रखा है जो कि हम रिंग ड्रॉ करेंगे यहाँ पर। एंड देन हमने जो है नीचे वाला चिन का पार्ट ड्रॉ करना है। ये नीचे वाली लाइन को टच होना चाहिए चिन, और दूसरे हाफ में जो इयररिंग्स है उसके पास जाके ये क्लोज हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना सिंपल है अगर मेजरमेंट से ये चीज़ की जाए तो। अब हमने गैप रखा है हाफ हाफ सेंटीमीटर का सेंटर लाइन से दोनों साइड। ये हाफ हाफ सेंटीमीटर हमने क्यों छोड़ा है? आईब्रोज के लिए छोड़ा है। सो, आप हाफ हाफ सेंटीमीटर का गैप रख के दोनों साइड में आईब्रोज ड्रॉ कर लेंगे।
अब हम आइज़ ड्रॉ करेंगे जो बिल्कुल सेंटर लाइन है, जो आइज़ का मिड पॉइंट है, मतलब सेंटर लाइन पर हमारा आइज़ आएगा बिल्कुल। तो बिल्कुल सेंटर में आपको आइज़ ड्रॉ करने हैं। आप देख सकते हैं इट्स ऑन द लाइन. अगर आप आई को डिवाइड करें अपर नीचे आई में, तो अपर एंड लोअर आई में, so it's coming exactly on the centre. So ये आपका जो ड्राइंग है वो सेंटर में आना चाहिए आई का। नोज़ हम अगेन थोड़ा सा गैप लेके नोज़ को ड्रॉ करेंगे नीचे। एंड ये थोड़ा सा आपको अंदाजे से करना पड़ेगा। आप देख, आप मैच करना जो आपका ईयरिंग है, जहाँ पर ईयर्स आ रहा है, नोज़ का एंड भी वहीं पर हो रहा है। एंड थोड़े से नीचे आपका जो लिप्स है उसको हम ड्रॉ कर लेंगे। अगेन इसके लिए मैं बहुत स्पेसिफिक मेजरमेंट नहीं बता सकती हूँ आपको, बस आपको ध्यान रखना है उसी के आसपास। तो आप एक बार आईज़ अगर अच्छे से लोकेट कर लोगे तो बाकी चीज़ें आप आराम से ड्रॉ कर लोगे, क्योंकि वो सब एक दूसरे के थोड़े थोड़े नीचे में हैं। अब हमने हाफ वन सेंटीमीटर का गैप छोड़ा है नेक के लिए, तो हम नेक ड्रॉ कर लेंगे अभी। आ, देखा आपने वन सेंटीमीटर के गैप में नेक फिट हो गया। अब इसने टी शर्ट पहन रखा है, जो हम ड्रॉ करेंगे उसका नेक लाइन ड्रॉ करेंगे, और जो हेड स्कार्फ है उसका जो नीचे वाला बचा हुआ हिस्सा है वो हम ड्रॉ करेंगे। ये जो सेकंड हाफ है ये सिक्स इंचेस का है। सिक्स इंचेस में इसका जो लोअर बॉडी, जो सॉरी जो बॉडी है वो आएगा, और जो इसका हेड स्कार्फ है वो आएगा। तो आपको जो सेकंड पार्ट है, जो सेकंड हाफ है वो सिक्स इंचेस का आएगा। अगर जो मेजरमेंट आपको मैंने बताए हैं उसके हिसाब से सिक्स इंचेस आना चाहिए जो आपका लोअर पार्ट है ड्राइंग का। एक बार आपने फेस ड्रॉ कर लिया तो बॉडी ड्रॉ करना बहुत आसान है, क्योंकि इसमें कोई भी कॉम्प्लिकेटेड ऐसा कैलकुलेटेड चीज़ नहीं है। बस आपको पता होना चाहिए कि बॉक्स कितना बड़ा लेना है कि आप बॉडी आराम से ड्रॉ कर सकें। तो आप देख सकते हैं एक बार आपके पास आपको पता है कि चारों तरफ कितना छोड़ना है, तो बहुत आसानी से आप बॉडी ड्रॉ कर पा रहे हैं, because it's a very simple drawing. When it comes to body it's very easy to draw that. And again हम uh, इसने हाई नेक का टी शर्ट पहन रखा है, तो हाई नेक के लिए हम वहाँ पर जो है डबल लाइन ड्रॉ करेंगे दिखाने के लिए।
ये जो दूसरा वाला हाथ है ये बस हम हाफ दिखा रहे हैं, तो हम हाफ जैसा ही ड्रॉ करेंगे जिसमें पूरा हाथ नहीं दिख रहा है इनका। हाथ रेस्टेड मोशन में है, हाथ रेस्ट कर रहा है इसीलिए वो पूरा नहीं है। अब हम स्कार्फ पे जो हमारे फोल्ड्स हैं उनके लिए सिर्फ लाइंस दे देंगे ताकि पेंसिल से उसको मर्ज करके ड्रॉ करना आसान हो जाए। तो हम सिर्फ फोल्ड्स के लाइन दे रहे हैं, जो मेन फोल्ड्स हैं उनके सिर्फ लाइंस दे रहे हैं हेड स्कार्फ में, क्योंकि ये फैब्रिक है तो इसमें कंपेरेटिवली ज़्यादा फोल्ड रहेंगे, टी शर्ट से कंपैरिजन में ज़्यादा फोल्ड्स रहेंगे, इसीलिए हमने थोड़ा ज़्यादा फोल्ड किया है इसमें compare to the T shirt. T shirt में भी फोल्ड होंगे पर बहुत माइनर फोल्ड्स होंगे और वो हम एक्चुअली पेंसिल से करेंगे यहाँ पर। तो चलिए हम शुरू करते हैं रेंडरिंग। सबसे पहले आप सिर्फ एक स्टैम्प, बड़ा स्टैम्प लेकर आपको फेस को और स्कार्फ को सिर्फ लगा देना है बिना किसी पेंसिल के यूज़ के। अब हम स्कार्फ में पेंसिल यूज़ करेंगे क्योंकि स्किन से डार्क होना चाहिए, तो हम स्कार्फ में पहले टू बी पेंसिल, फिर फोर बी पेंसिल से या सिक्स बी पेंसिल, जो भी आपको जो डार्कनेस चाहिए उसे फोल्ड करेंगे हम स्कार्फ का। हर बार आपको फोल्ड करने के बाद स्टैम्प से मर्ज करना है। फेस का जो साइड का हिस्सा है वो थोड़ा डार्क होगा तो हम थोड़ा सा पेंसिल ऐड करके इसको डार्क करेंगे। साइड फोरहेड का जो ऊपर का एरिया है, नोज़ के पास का जो एरिया है उसको डार्क करेंगे एंड उसको मर्ज करते जाएँगे। याद रखिए सिर्फ आपको डार्क करके छोड़ना नहीं है, डार्क करके आपको मर्ज करना है बार बार। सो उसको आप मर्ज करेंगे। आइज़ के ऊपर का एरिया भी हाईलाइट होगा, उसको भी डार्क करना है एंड then आप डार्क करके इसको मर्ज करते जाएंगे। आप देख सकते हैं फोरहेड के पास हमने थोड़ा ज़्यादा डार्क किया, क्यों? क्योंकि स्कार्फ की वजह से वहाँ पर शेडो आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, पेंसिल को बिल्कुल शार्प करना है। सिक्स बी पेंसिल का यूज़ कर रही हूँ आईब्रोज़ को ड्रॉ करने के लिए। हम एक एक आईब्रोज़ को पेंसिल से ड्रॉ कर रहे हैं यहाँ पर इंडिविजुअल को आईब्रोज़ को, ताकि वो रियलिस्टिक लगे। एंड then हम सिक्स बी, याद रखिए आईज़, ये आईब्रोज़ की डिटेल के लिए आपको अपना पेंसिल बिल्कुल शार्प रखना है और फिर आपको ये डिटेल करना है। और हर बार अगर ऊपर आईज़ के कुछ डिटेल आ रहा है then you have to merge it, otherwise कोई मर्ज करने का ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पेन का भी यूज़ कर रही हूँ, जेल पेन का यूज़ कर रही हूँ to to highlight the eyes and eyebrows. तो आप चाहें तो सिर्फ पेंसिल से करके भी छोड़ सकते हैं, आपके ऊपर है। पेन से ज़्यादा डार्क होने पर अच्छा दिखता है, इसलिए मैंने यहाँ पेन का यूज़ किया है। नोज़ में जो होल्स होते हैं वो भी हमने डार्क करने, क्योंकि because of the shadow it will come darker. Hands के कुछ हिस्से हम हाईलाइट कर रहे हैं, जैसे जो उल्टा हिस्सा है हाथ का, जो अंदर inside palm area, we have to make it little dark because that's a folded area and light will not enter that area, तो हमको वो हाईलाइट करना है यहाँ पर।
नेक के नीचे भी, नेक के जस्ट इमीडिएट नीचे, फेस के नीचे थोड़ा डार्क होगा compare to the rest of the body, क्योंकि अगेन आपके जो चिन का, जो फेस का शेडो होता है उस पर पड़ता है। टी शर्ट इज़ वाइट, तो हम बस स्टैम्प यूज़ कर रहे हैं और उसको फोल्ड दे रहे हैं, कहीं भी पेंसिल नहीं लगाएंगे, otherwise will become dark. And T shirt का ध्यान रखिए, आपका स्किन कलर, आपका जो स्कार्फ का कलर है और जो टी शर्ट का कलर है, तीनों पेंसिल से ही शेड हुए हैं, पर तीनों का शेड, कलर, जो, जो सैचुरेशन अलग, स्कार्फ सबसे ज़्यादा डार्क है, उसके बाद स्किन है और उसके बाद टी शर्ट है। सो उससे आपको एक इंडिकेशन मिल रहा है कि ये तीनों चीज़ें अलग-अलग हैं। इमेजिन अगर मैं स्कार्फ और टी शर्ट एक जैसा कर देती, then you won't be able to figure out कि where the scarf is ending and where the t-shirt is starting. So you have to make a difference between the skin tone and the whatever accessory she is wearing and, uh, the garment she is wearing. So आप देख सकते हैं तीनों अलग-अलग दिख कर आ रहा है। एंड जो फाइनली जो हमने नेक पीस ड्रॉ किया था वो हम ड्रॉ कर लेंगे। टी शर्ट में जो भी फोल्ड आ रहे हैं वो सिर्फ स्टैम्प से हम मर्ज करके दे रहे हैं, because it's a white T shirt. So white T shirt में जो भी फोल्ड आते हैं बहुत लाइट आते हैं, बहुत माइल्ड आते हैं, तो उसी को दिखाने के लिए हमने सिर्फ पेंसिल से ड्रॉ किया है। एंड नेक के पास ऑब्वियसली टी शर्ट वहाँ पे है तो वो थोड़ा डार्क होगा। हम लिप्स को रेड पेंसिल कलर से कर रहे हैं, आप चाहें तो यहाँ पर पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल, पर I wanted to highlight the lips, so I have use this colour. Um, so hopefully you like this drawing today and you learned something. And if you like the video, please like and subscribe, and, uh, do share the video. I will see you in the next video. Thank you so much for coming in.